नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहेते चैनल indian murgipalan में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई एवं मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है जो murgipallan और दुनिया की सबसे अच्छी खासी ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। लेकिन इस देसी मुर्गी का एक देसी टीका भी एक विकसित हुए है दोस्तों, लेकिन इस टीके का नाम आपको जानना पड़ेगा, आपको भी समझ कर लेना पड़ेगा कि जीरो बजट मेडिसिन यह संकल्पना जब अस्तित्व में आती है दोस्तों, तब इसका टोटली सार क्या है और समरी क्या है दोस्तों। आज की इस वीडियो में दोस्तों आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट मेडिसिन जो कि जीरो बजट का होता है, जिसका नाम है दोस्तों सहजन का पौधा। तो दोस्तों सहजन का पौधा हमारे देसी मुर्गी के लिए अमृत से कम नहीं है। ऐसा क्यों कहा जाता है कि जो सहजन का पौधा है वह देसी मुर्गी पालन में एक अमृत का काम करता है। अगर आपको भी जानना होगा, अगर आपके murgiyoki bimari आने से पहले आपको रोकनी होगी, अगर आपको यहां पर फीड का खर्चा घटाना होगा, अगर आपके मुर्गी का अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाना होगा, अगर आपको यहां पर जो पैसों के बारे, बारे में आर्थिक रूप से संपन्न होने की इच्छा अगर होगी तो यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए। वीडियो की शुरुआत में आपको इतना ही बोलता हूं और वीडियो की पर्याप्त रूप से शुरुआत करता हूं कि यह वीडियो बनाते हुए एक बात ध्यान में रखिए कि सहजन का पौधा एक, लेकिन इसके जो फायदे हैं वह अनेक है। इतना ही बोलकर वीडियो की शुरुआत करता हूं। लेकिन आज का यह वीडियो इतना ज्ञान का वर्धन आपका करेगा जिससे कि desimurgipalan की यह देसी ब्रीड संसार के हर कोने में भी जा सकती है और वह भी दोस्तों बिना कोई बीमारी के। इसलिए यह ज्ञानवर्धक वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए। अगर यह वीडियो आपको दिल से मन से पसंद आता है तो कृपया इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। और साथ ही में दोस्तों, ज्ञान बांटने से बढ़ता है, बढ़ने वाला ज्ञान आपका, मेरे गांव देहात का, तहसील का, जिले का और स्टेट का, यानी मेरे भारतवर्ष के हर किसान का यहां पर नसीब बदल सकता है। इसलिए इस वीडियो को शेयर करने के लिए आप कृपया personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat आदि लिंक को यह वीडियो शेयर कर दीजिए और दोस्तों ज्ञान बांटिए, जिससे हमारा भारत देश आगे बढ़ेगा।
और रही बात दोस्तों सब्सक्राइब की, तो इंडियन मुर्गी पालन यह चैनल मुर्गी पालन के बारे में एक सजीव प्रसारण आपके सामने करता है और आपको जो कुछ नॉलेज आज तक किसी भी यूट्यूब चैनल ने प्रोवाइड नहीं किया, यह सप्लाई करता है, यह नॉलेज आप तक पहुंचाता है। इसलिए यह नॉलेज का भंडार अगर आपको प्राप्त करना है हर बार, तो वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड को आइए, वहां पर एक लाल निशान दिखेगा दोस्तों आपको सब्सक्राइब का, उसको टच करने के बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटी आएंगी, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दो ताकि आपको आने वाला हर वीडियो मिलता रहे। और साथ ही में दोस्तों कमेंट सेक्शन में आपकी समस्या, आपत्ति, शिकायत, दिक्कतें भेजते रहिए, इनका सॉल्यूशन अगले वीडियो के साथ दिया जाएगा। दोस्तों अगर आपके पास 6-7 मुर्गियां है, 5-10 मुर्गियां है, या आपके फार्म में 50, 100, 200, 500 मुर्गियां है, या आप मुर्गी पालन का व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए आज का यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए इसकी हर बात बारीकी से समझिए, जानिए, परखिए, पहचानिए। 100% आपका देसी मुर्गी पालन का फार्म आपको दुगना या लगभग 4 गुना भी मुनाफा प्राप्त करके दे सकता है। तो देखो दोस्तों, सहजन एक ऐसा पौधा दोस्तों कि जिस पौधे का हमने आज तक अच्छा खासा इस्तेमाल नहीं किया। सहजन एक ऐसा पौधा जिसको को, जिसको कि जो विकृतियां है उसके बंधा हुआ यह पौधा है। पुरानी जो श्रद्धा, अंधश्रद्धा थी, इनके कारण इस पौधे का वहां पर अच्छा खासा कभी इस्तेमाल हुआ ही नहीं है। इस पौधे को जंगली पौधा बोल के जो संज्ञा दी गई थी, उसके कारण इस पौधे का वहां पर अच्छा खासा इस्तेमाल हम नहीं कर सकते। लेकिन क्या आपको पता है दोस्तों कि दुनिया में जो कुछ टीके बनते हैं, जो कुछ मेडिसिन बनता है, उसमें से 15 से लेकर 20% तक इस्तेमाल इस सहजन का पौधों का, पत्तों का और इस सहजन के पौधे के वहां पर फूल एवं जो उसकी मूलिया और जो सहजन की फली होती है उसका होता है। यानी कि आज तक हम इस नॉलेज से महरूम थे, हमें पता ही नहीं था कि सहजन का पौधा कितना गुणकारी है दोस्तों। आज तो यह बताऊंगा कि आपके लिए कितना गुणकारी है, लेकिन दोस्तों हमारी देसी मुर्गी के लिए सहजन का पौधा तो अमृत से कोई कम नहीं है। दोस्तों जो पत्ते होते हैं सहजन को, उन्हें सुखाया जाता है, डिहाइड्रेट किया जाता है और ये सूखे हुए पत्ते एक्सपोर्ट किए जाते हैं, यानी विदेशों में उन्हें अच्छे खासे दामों पर बिकाया जाता है। आज तक आपको इतना ही पता था कि सहजन का पौधा लगा के आप सिर्फ सहजन की फली बेचकर कमा सकते हैं। नहीं दोस्तों, सहजन की पौधे की फली तो बिकती है, मूली भी बिकती है दोस्तों, और पत्ता भी बिकता है और फूल भी सुखाकर बेचा जाता है।
लेकिन यह मालूम किसी ने आज तक हमें होने ही नहीं दिया दोस्तों, इसलिए आज तक मेरा किसान भाई पीछे है। तो दोस्तों, इस सहजन के पौधे का इस्तेमाल करके देसी मुर्गी पालन में अनेकों आपको यहाँ पर फायदे हो सकते हैं। गिने चुने फायदों का टोटली इस्तेमाल और वहाँ पर क्या हम कर सकते हैं और जिससे हमारा मुनाफा किस तरह से चार गुना बढ़ सकता है, यह अभी सब हम विस्तृत देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, सहजन का पौधा एक ऐसा यहाँ पर वनस्पति का स्रोत है दोस्तों कि जिसका हर अंग अंग हर पार्ट इस्तेमाल में आता है। सहजन का इस्तेमाल करने से देसी मुर्गी पालन में कौन-कौन से फायदे होते हैं अभी हम विस्तृत देखते हैं। फायदा नंबर एक, सहजन के पौधे का इस्तेमाल करने से बीमारियों का 50% वहां पर जो कैपेसिटी है कम हो जाती है। दोस्तों, मुर्गी पालन का व्यवसाय जब हम करने की इच्छा वहां पर प्रस्तुत करते हैं, वैसे में हमारे सामने एक सवाल वहां पर आता है कि अगर हम देसी मुर्गी पालन हो या कौन सा भी इतर व्यवसाय करने का सोचते हैं तो इसमें सबसे बड़ी बात आती है कि देसी मुर्गी पालन में आने वाली बीमारियां, जिनमें कि वहां पर आने वाली सबसे घातक बीमारी जो है रानीखेत, उसके बाद माटा, सीआरडी, कोराइजा, डायरिया। लेकिन क्या आपको पता है रानीखेत बीमारी हो, सीआरडी बीमारी हो, कोराइजा हो, डायरिया हो या माटा बीमारी हो, दोस्तों इन सभी पर लगभग तकरीबन कम ज्यादा प्रतिशत छोड़ दे तो यह सहजन का पौधा, इसका पत्ता, फूल, यहाँ पर जो सहजन का बीज है, फली है, मूली है, सभी का इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आप सहजन का पौधा लगाकर उसमें अगर मुर्गी पालन करते हैं, यानी सहजन प्लस मुर्गी पालन, अगर आपके पास एक बीघा जमीन हो, आपके पास एक गुंठा जमीन हो या आपके पास जमीन का कोई भी टुकड़ा हो, अगर उसमें आप आठ बाय पांच यानी आठ लंबाई, लंबाई में आठ फीट और चौड़ाई में पांच फीट, ऐसे में ओडिसी, जबलपुरी कौन सी भी ब्रीड अगर वैरायटी लगा देते हैं, पौधा लगा देते हैं दोस्तों, तो इस पौधे के सेवन से हमारी मुर्गियों के क्षमता जो होती है रोगों का सामना करने की, एक तो वह बढ़ जाती है। अगर हमारे मुर्गियों में कोई बीमारियां हो तो वह बीमारियों की जो कैपेसिटी है, जिसे कि हम तीव्रता कहते हैं, वह भी कम हो जाती है। और साथ ही में दोस्तों एक बात मुझे बताइए कि अगर बीमार मुर्गी नहीं पड़ेगी, यानी मुर्गी अगर बीमार नहीं होगी तो उसका अंडों का प्रोडक्शन 100% बढ़ेगा। अगर मुर्गियों पे मेडिसिन का खर्चा कम होगा तो आपकी बचत बढ़ेगी, आपका मुनाफा अपने आप बढ़ेगा या नहीं।
मुर्गी पालन की बात करते हुए दोस्तों यहां पर एक बात आपको जाननी पड़ेगी कि मुर्गियों में विटामिन डी से अगर विटामिन डी ना हो तो मुर्गियां लंगड़ी होती है, लकवा उन्हें आ जाता है, यानी पैरालिसिस का अटैक उनको आ सकता है। लेकिन इन सभी की जो जड़ है दोस्तों वह है विटामिन डी, और विटामिन डी की अगर कहीं जड़ होगी तो वह है दोस्तों सहजन के पौधे में, पत्ते में, फूलों में, फली में, मूली में। तो दोस्तों इतना तो आसान है इलाज कि सिर्फ सहजन का पौधा अगर आप आठ फीट लंबाई और पाँच फीट चौड़ाई में लगा दे दोस्तों, तो इससे आपकी मुर्गी जो है दोस्तों सेहतमंद रहेगी, तंदुरुस्त रहेगी। और सेहतमंद मुर्गी सफल मुर्गी पालन की सबसे बड़ी कसौटी एवं सबसे बड़ा निष्कर्ष बिंदु है दोस्तों, इसलिए समझ कर लीजिए। अगर आपको सफल मुर्गी पालक बनना है तो मुर्गियों पर आने वाली बीमारियों का जीरो बजट इलाज सीख लीजिए दोस्तों। सिर्फ सहजन का पौधा लगाने भर से ही दोस्तों आपकी आधी से ज्यादा बीमारियों के बारे में परेशानी वहां पर चली जाएगी। इसलिए विटामिन डी का सबसे संपन्न स्रोत है सहजन, इसका इस्तेमाल कर दीजिए दोस्तों। और सहजन का पौधा, पत्ता, फली वहां पर रही तो हमें काट कर डालने की आवश्यकता है भी नहीं। अगर उसमें संचार करने के लिए फ्री रेंज में अगर आप मुर्गियों को छोड़ भी दे तो मुर्गी अपने हिसाब से उनका सेवन करती है दोस्तों, और आप निश्चिंत रह सकते हैं। इसलिए दोस्तों सहजन का यह पौधा आपको बीमारियों से आपके फार्म को बचा सकता है, छांव दे सकता है, यह ध्यान में रखिए दोस्तों। और आपको सफल मुर्गी पालक बन के अगर लाखों में मुनाफा कमाना होगा तो दोस्तों सहजन का पौधा लगाइए और लाखों में मुनाफा कमाने के लिए जो बेसिक कंसेप्ट है वह तैयार कर लीजिए। तो दोस्तों जिस फार्म में नहीं होगी बीमारी वह फार्म ही करके देगा कमाई, यह बात ध्यान में रखिए और सहजन का इस्तेमाल करिए। सहजन के वहां पर जो बीज है, पौधा है, इसके अलावा कौन सा भी आपके पास इतर अगर कौन सी भी ब्रीड हो दोस्तों, तो कोई भी जो वनस्पति है उनके अलावा आप सिर्फ सहजन का इस्तेमाल कर लीजिए। फायदा नंबर दो दोस्तों, सहजन का इस्तेमाल करने से हमारा फीड का कॉस्ट घटता है। गलत है सही है अभी समझाता हूं। देखिए दोस्तों, सहजन का जो पत्ता होता है, सहजन का जो फूल होता है, सहजन की जो बीज यानी फली होती है, सहजन की मूली होती है दोस्तों, इनसे हमारी मुर्गियों का सेवन करने के कारण लगभग लगभग तकरीबन दोस्तों यहां पर फीड का खर्चा पंद्रह प्रतिशत घटता है। और साथ ही में दोस्तों सहजन की जो मूली होती है, उस मूली के आसपास में वहां पर जो ह्यूमस आता है दोस्तों, उस ह्यूमस के साथ ही वहां पर दोस्तों कीड़े मकोड़े केंचुए वहां पर पनपते हैं और इनका सेवन करके मुर्गी अपनी 15 से लेके 20 प्रतिशत तक जो जरूरत है फीड की वह एडजस्ट कर लेती है। और क्या आपको पता है दोस्तों कि मुर्गी को अगर यह सभी संसाधन उस मट्टी में उपलब्ध हो जाए तो मुर्गियों का फीड का खर्चा लगभग दोस्तों यहाँ पर 30 से लेके 40 प्रतिशत तक घटता है। इसलिए दोस्तों सहजन का यह पौधा अमृत तुल्य इसलिए कहा जाता है दोस्तों कि यह पौधा जब छाव देता है, बीमारियों से बचाता है, साथ ही में दोस्तों यह इसका पत्ता हो, फूल हो, बीज हो, फली हो, मूली हो या उसके अड़ोस पड़ोस में आने वाली कीड़े मकोड़े केंचुए हो दोस्तों, इनसे आपका अगर 30 प्रतिशत लगभग फीड का खर्चा घट जाए तो आप ही सोचिए दोस्तों, अगर आपको एक मुर्गी के पीछे अगर 50 पैसे की भी बचत होती है और अगर आपका फार्म दोस्तों 500 का भी हो तो आपको 250 रुपए का लाभ डायरेक्टली हो रहा है दोस्तों। देखिए दोस्तों, बचत करना यह भी एक कमाई का सबसे बड़ा जरिया है। हमारी जो माँ होती है, हमारी बहन होती है, सच्ची सच्ची बताइए क्या हर बार वह कमाती है? नहीं लोग, नहीं दोस्तों। लेकिन जब हमारे बाबूजी, हमारा बड़ा भैया कमा कर लाता है, ऐसे में दोस्तों यही हमारी माँ और यही बहन तो पूरे रसोई में वहाँ पर खर्चा बचाती है। और एक सफल घर की कहानी जो है दोस्तों, सिर्फ कमाने से नहीं तो कमाना प्लस बचाने से ही वहाँ पर आगे बढ़ती है। और यही तो हमें यहाँ पर सीखना और सिखाना है दोस्तों murgi palan के बारे में। इसलिए फायदा नंबर दो यह है दोस्तों कि फीड का खर्चा अगर तीस प्रतिशत बचता है तो आपका मुनाफा तीस प्रतिशत तक बढ़ता है। और इस बचाने को ही सबसे बड़े कमाने का जरिया बनाइए दोस्तों, और यह फायदा आज से लेना शुरू कर दीजिए। फायदा नंबर तीन दोस्तों, मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन बढ़ता है। दोस्तों आपको गारंटी से बताता हूं कि मुर्गियों मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन सहजन का पौधा लगाने से बढ़ता है, लेकिन बढ़ता क्यों है अभी यह बताता हूं। दोस्तों सहजन के पौधे में एक ऐसे गुणकारी तत्व होते हैं उसके पत्तों में, फूलों में, उसके फली में दोस्तों, कि जिससे विटामिन ए से लेके विटामिन डी की वहां पर हमें टोटली पर्याप्त मात्रा में उपलब्धता होती है। विटामिन डी तो सबसे ज्यादा पाया जाता है, लेकिन कैल्शियम का एक भर भरा के स्रोत इसे कहा जाता है। अगर कैल्शियम की बात करते हैं दोस्तों हम, तो इस कैल्शियम का इस्तेमाल करने से दोस्तों मुर्गियों में जो अंडा बनाने के लिए जो कच्चा माल यानी रॉ मटेरियल चाहिए होता है, वह कच्चा माल उन्हें मिलता है। और एक बात बताइए, अगर मुर्गी सेहतमंद हो और उसे कच्चा माल अंडा बनाने के लिए दिया गया और उसके साथ मुर्गियों के अंतर्गत अगर मुर्गों की संख्या भी सही हो दोस्तों, तो मुझे बताइए खाना मिल गया, उसको कोई बीमारी नहीं है, दवा मिल गई, मुर्गा मिल गया, और दोस्तों साथ ही में अगर उसको वहां पर ऊपरी सतह बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल चाह-, चाहिए वह मिल गया, तो क्या अंडों का प्रोडक्शन घटेगा या बढ़ेगा? तो 100% बढ़ेगा। मैं ये नहीं कहता कि आप सहजन का पौधा लगाइए, उसका सेवन करने के बाद मुर्गी का अंडों का प्रोडक्शन दिन दुगनी रात चौगुनी इस तरह से दुगना हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। लेकिन दोस्तों 15 से लेकर 20% तक प्रोडक्शन बढ़ता है। इसमें सबसे बड़ा कारण होता है कि वह मुर्गी हमारी समय समय पर एक तो बीमार पड़ती नहीं है, इससे अंडों का प्रोडक्शन घटता नहीं तो बढ़ता है। और दूसरी बात दोस्तों, अगर आपकी मुर्गी साल भर में 110 से लेके 120 अंडे दे, देती होगी तो लगभग 20 से लेके 25 अंडे आराम से उसके बढ़ते हैं साल भर के इसमें दोस्तों। इसलिए ध्यान में रखिए, एक सेहतमंद मुर्गी अगर हो दोस्तों तो उससे आपका प्रोडक्शन 20% तक बढ़ता है। और 20% तक यानी 20-25 अंडे बढ़ गए दोस्तों तो 200 से लेके 300 का मुनाफा बढ़ता है। ये आपको होने वाला डायरेक्ट बेनिफिट है, यानी मुनाफा है दोस्तों। इसलिए छोटी-छोटी बातें मैं बताता हूँ, मैं बड़ी बातें 20 लाख का फार्म, 15 लाख का फार्म, 50 लाख की इन्वेस्टमेंट ऐसा कभी दिखाता नहीं हूँ, क्योंकि इतनी रकम होगी तो मेरा हर किसान भाई कल से तो बैंक में पैसा डाल के आराम से ज़िंदगी गुजर बसर कर सकता है। लेकिन हमारी क्षमता है 5 से लेके 10 हज़ार की इन्वेस्टमेंट की। और आपके लिए देसी मुर्गी, इंडियन मुर्गी पालन और खुद, खुद उदय लाड यहाँ पर खड़ा है दोस्तों, जो कि भारतवर्ष के छह लाख चौंसठ हजार तीन सौ उनहत्तर गाँव में यह देसी मुर्गी की क्रांति लाकर छोड़ेगा। यह मेरा वचन है, वादा है दोस्तों, और ये मैं 100% पूरा करके रहूंगा। लेकिन इतनी बात है कि यह 3 साल में होगा, 5 साल में होगा या इसके लिए 10 साल लगेंगे पता नहीं, लेकिन लगा रहूंगा और करते रहूंगा दोस्तों। तो यह था दोस्तों फायदा नंबर 3 की जिससे हमारा अंडों का प्रोडक्शन 20% तक बढ़ता है। अब चौथा फायदा दोस्तों, एक बात सोचिए कि अगर एक गुंठा जमीन हो, आठ बाय पांच पर अगर आप सहजन का पौधा लगाते हैं तो इस पौधे को लगाने के बाद दोस्तों सोचिए क्या होता है कि अगर आपने यह पौधा लगा दिया दोस्तों तो लगाने के बाद लगभग लगभग पांचवें या छठे महीने से इसका प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा। और इससे आपको पहले साल में 15 से लेके 20 किलो के लगभग लगभग दोस्तों यहाँ पर आपको फली उपलब्ध होगी। अगर इसको आप लोकल मार्केट में भी बेचते हैं तो दोस्तों 20 से लेके 30 रुपए किलो के हिसाब से इसको भाव मिल जाएगा। तो लगभग आप हर पौधे के पीछे 500 से लेके 600 कमाएंगे दोस्तों। और इस पे आने वाला खर्चा कितने, क्योंकि ये जंगली वनस्पति है दोस्तों, इस पर यहाँ पर बीमारी नहीं आती है, पानी ज़्यादा नहीं लगता है, इसको खाद नहीं लगता है, यानी इस पौधे को हम जीरो बजट अमृत तुल्य सहजन का पौधा ऐसा भी कह सकते हैं। इसका मतलब क्या है दोस्तों कि आपको एक बात समझनी होगी, होगी कि सहजन का पौधा लगाने के साथ मुर्गी को तो जो लाभ हो सकते हैं हमने ऊपर देखे दोस्तों, उसकी बीमारी कम होती है, फीड का खर्चा 20% तक 30% तक घटता है, अंडों का प्रोडक्शन 20% तक बढ़ता है, यह हुआ मुनाफे का सौदा। लेकिन एक बात सोचिए, अगर आप किसान भाई हो तो आप एक बात तो सोच कर देखिए कि अगर आप एक गुंठा का सोचते हैं दोस्तों तो वहां पर जो बैठते हैं लगभग 25 पौधे और हर पौधे से अगर 500 का मुनाफा हो गया तो आपको 12,500 की इनकम हर पौधे के पीछे होती है।
एक घंटे के पीछे होती है, सॉरी दोस्तों। तो यहाँ पर 25 पौधे आपको 12,500 का मुनाफा प्राप्त करके दे सकते हैं और एक एकड़ में 40 गुंठा ज़मीन आती है दोस्तों। इसका मतलब आप अगर दस भी हज़ार का यह हिसाब पकड़ ले तो आप तकरीबन करीब करीब दोस्तों एक एकड़ ज़मीन से सिर्फ सहजन का पौधा लगाने से मुर्गी पालन से क्या हासिल करते हैं वह तो मैं हर वीडियो में बताता हूँ, वो बात छोड़ दीजिए। लेकिन दोस्तों कम पानी में, कम खाद में, कम वातावरण में, कम मेहनत में दोस्तों लगभग आप 4 लाख का शुद्ध लाभ भी यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। बाकी सोच आपकी, सोचना आपको है, कहना मुझको है, लेकिन सहना तो आपको है। कोई भी बात छोड़ दो दोस्तों, लेकिन दाम की जो वसूली है वह करने वाला यह व्यवसाय है। और दूसरी बात दोस्तों, अगर आप सहजन का इस्तेमाल देसी मुर्गी पालन में करते हैं तो इससे कोई भी दुष्परिणाम एवं आपको कोई भी आपत्ति यहाँ पर नहीं निर्माण होगी। दोस्तों एक बात सोची है, जो पौधा आज तक यहाँ पर गुमसुम था और वक्त के अंधेरों में खोया गया था, उस पौधे को हमें बाहर लाना पड़ेगा, इसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। पूरी दुनिया हमारा इस बायो पेटेंट जो है इस पौधे का इस्तेमाल कर रही है, लेकिन आज हम महरूम है दोस्तों। सहजन का यह पौधा पैरालिसिस वाले मुर्गियों को या आदमियों को भी अगर ठीक कर सकता है तो व्यक्ति विशेष की बात छोड़ दीजिए दोस्तों, आपका इसका इस्तेमाल करना ही होगा। और ये जो देसी क्रांति कहलाएगी उसके साथ सहजन क्रांति भी हमें करनी पड़ेगी। क्यों? तो दोस्तों सहजन का यह पौधा जो कि गुणकारी है और औषधि गुणों से भरपूर भरा है दोस्तों, इस पौधे का विचार करते हुए एक बात सोचिए कि जो पौधा आपकी 50% तक बीमारियां घटाता है, जो पौधा आपकी 30% तक वहां पर फीड का खर्चा घटाता है, जो पौधा 20% तक आपका अंडों का प्रोडक्शन बढ़ाता है, इन सभी का एक सार है दोस्तों कि जिससे आपका मुनाफा दुगना नहीं तो 4 गुना तक बढ़ जाएगा दोस्तों। क्योंकि यही सभी संकेत होते हैं दोस्तों, क्योंकि आंगन ही बताता है घर की दशा और दिशा दोस्तों। तो यह सहजन बता देगा आपकी मुर्गी पालन की दशा और दिशा, और आपकी देसी मुर्गी की दशा और दिशा बदलनी होगी तो आपको सिर्फ तीन बातों को ध्यान में रखना पड़ेगा दोस्तों। पहली बात कि सहजन का पौधा लगाकर ही देसी मुर्गी पालन कीजिए। दूसरी बात, आपको दूसरे कौन से भी चैनल का यहाँ पर वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इंडियन मुर्गी पालन यह आपका चहीता चैनल ए से लेकर जेड तक आपको सभी बातें बारीकी से सिखाता है। और तीसरी बात दोस्तों, आखिर तक मैं आपको यह वचन एवं वादा देता हूं कि मैं आपके सुख से ज़्यादा दुख में साथ रहूंगा। जब तक मेरा हर किसान समृद्ध नहीं हो जाता है, हमारी यह जीरो बजट संकल्पना आप तक आती रहेगी। और दोस्तों मैं कभी भी दाम की अपेक्षा नहीं करता हूं, सिर्फ नाम मुझे कमाना है और नाम कमाने के लिए आपका सपोर्ट चाहिए। अगर आपका सपोर्ट हो और आधार हो दोस्तों, तो मैं 100% भारत के हर कोने में यह देसी क्रांति, सहजन क्रांति पहुंचाकर रहूंगा।
तो दोस्तों यह पूरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा, आपकी राय आप कमेंट सेक्शन में समस्या के साथ भेजिए, आपको हर समस्या का जवाब अगले वीडियो के साथ दिया जाएगा। और साथ ही में दोस्तों दोस्तों यह वीडियो अगर पसंद आया होगा और यह जानकारी अच्छी लगी होगी तो कृपया आप इस वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए जाते जाते, और शेयर करना मत भूलिए। शेयर करने के लिए कृपया आपसे विनती है दोस्तों कि आपका एक भाई इस देसी क्रांति सहजन क्रांति के लिए रात दिन मेहनत करना कर रहा है, इसके लिए इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat पर कम से कम अपने 10 किसान भाइयों तक इस वीडियो को पहुंचाइए दोस्तों, तो ही यह देसी क्रांति यहाँ पर हो सकती है। और सब्सक्राइब सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसलिए वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड को आ जाइए, वहां पर एक आपको लाल निशान दिखेगा, उसको टच करने के बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक आएंगी घंटी, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर आप ऑन करते हैं तो आने वाला हर वीडियो आपको तुरंत देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त uday lad आप सभी के चहीते चैनल indian murgipalan में देसी मुर्गी की हर बारीकी आपको सिखाऊंगा। अगला वीडियो अगली जानकारी आप सभी के सामने लाने तक मेरे हर किसान भाई का यहाँ पर तहे दिल से बहुत बहुत आभार।